तो स्टूडेंट्स फाइनली आज एनटीए ने सुप्रीम कोर्ट में एग्री किया कि वो जो ग्रेस मार्क्स दिया था पंद्रह बच्चों को वो गलत है और वो मार्क्स को वापस ले लिया जाए। उनका ग्रेस मार्क्स को रिमूव करके फिर से उन लोगों को फ्रेश रैंक कार्ड इशू कर दिया जाएगा। और वो बच्चों के लिए रीटेस्ट का भी को जो बच्चे चाहते हैं ऑप्शनल रखा गया है, जो बच्चे चाहते हैं उन लोगों के लिए रीटेस्ट भी वो लोग दे सकते हैं। तो इधर वो रीटेस्ट दे, नहीं तो वो अपना जो प्रेजेंट स्कोर है विदाउट ग्रेस मार्क वो स्कोर वो मार्क्स वो रैंक को एक्सेप्ट कर ले। तो ये बात जो एनटीए को पहले से ही बोला जा रहा था कि कैसे आप दे सकते हो लॉस ऑफ टाइम के लिए ग्रेस मार्क्स, तो वो मानने के लिए तैयार नहीं था। वो कोई दूसरा एग्ज़ाम का जो कोई लो बनाया गया था वो लो को इधर इम्प्लीमेंट करके बता रहा था कि ये हम लोग वो ऑर्डर के साथ लॉस ऑफ टाइम के लिए मार्क्स दे दिए हैं, जो कि बिल्कुल भी वो बात जस्टिफ जस्टिफाइड नहीं था। बच्चे सपोज लास्ट में दस क्वेश्चन छोड़ दिए, वो दस दस क्वेश्चन वो लोग कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे किसको पता। तो आप उसका पहले को पेपर ले लिए तो क्या वो दस क्वेश्चन के लिए मार्क्स मिल जाएगा? तो ये बिल्कुल भी जस्टिफाइड नहीं है। तो एनटीए फाइनली एग्री किया है, लेकिन बात ये है कि ये 1500 बच्चों को तो आप दे दिए रीटेस्ट के लिए, लेकिन बाकी बहुत सारे बच्चों का ऐसा भी होगा जो कि Alakh Pandey ये केस Physicswalla की तरफ से उनका वकील जो है एडवोकेट आज सुप्रीम कोर्ट में उनका केस का सुनवाई हो रहा था, तो ये बता रहे थे कि भाई देखो और भी बच्चे होंगे जो पहले से ही कोर्ट नहीं जा पाए हैं, तो उन लोगों का क्या। देश में जो तेईस चौबीस लाख बच्चे एग्ज़ाम दिए हैं, वो चौबीस लाख बच्चे से इतना बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि कोर्ट में बता नहीं पाए हैं कि मेरा भी लॉस हुआ है, तो वो बच्चों को क्या सुप्रीम कोर्ट अलाउ करेगा? तो सुप्रीम कोर्ट आठ जुलाई को केस का सुनवाई और भी बहुत सारा पेपर लीक इशू और भी सारे इशू में केस सुनवाई होगी। तो जरा सा भी पेपर लीक का केस आ गया तो रीनीट पूरा सारे बच्चों का होने का चांसेस है। अभी ये भी बहुत सारा केसेस और भी बहुत सारा पेरेंट्स मैं देख रहा था, कुछ न्यूज मीडिया दिखा रहे थे कि बहुत सारा पेरेंट ये 650 660 है, उन लोगों को रैंक मिला चालीस हज़ार के ऊपर रैंक मिला। तो वो लोगों का कहना है इतना बच्चों का जो रैंक कैसे हो सकता है, 650 मार्क रख के भी इतना रैंक कैसे हो सकता है, जो कि लास्ट ईयर पंद्रह सोलह हज़ार रैंक था, इस बार फोर्टी एट थाउजेंड तीन गुना रैंक बढ़ जाता है। उसका मतलब कोई ना कोई पेपर लीक का बात हुआ है, बच्चों को पहले से क्वेश्चन पता है और बहुत सारे बच्चे अच्छा स्कोर कर दिए हैं, तो ये कहना है। लेकिन एनटीए बार बार ही बोल रहा है कि रिड्यूस सिलेबस है, बहुत बच्चे अपीयर किए हैं तो बच्चों का परफॉर्मेंस एवरेज स्कोर बढ़ा है तो अच्छा रिजल्ट्स हुआ है, तो ऐसे जनरली एक्सपेक्टेड नहीं है। जितना अच्छा भी रिजल्ट हो तीन गुना रैंक ये एक्स मतलब एक्सेप्ट मतलब डाइजेस्ट नहीं हो रहा है। तो we expect कि सच्चाई सामने आए और ज़रूरत हो तो इसका सीबीआई या कुछ बड़े एजेंसी इसका देखे इस बारे में कि इस साल तो दिया गया ग्रेस, क्या एनटीए पहले भी बहुत सारे एग्जाम में ऐसे ग्रेस मार्क्स दे दे चुका है, तो ये सारे चीज़ भी वेरीफाई होना है, होना चाहिए। और दूसरा चीज़ है कि एनटीए ये सारे बच्चों को ग्रेस मार्क्स तो दिया, पर इतना सारा रैंक का जो इंक्रीज हुआ वो क्यों हुआ, उसका एनालिसिस। और देश भर का ये 1500 बच्चों क्या एक ही रीजन से आते हैं, या ये 1500 बच्चों का डाटा ऐसे भी स्टडी करना चाहिए कि ये 1500 बच्चों जो हाई कोर्ट में गए हैं उनका पेरेंट्स के साथ एनटीए का कोई रिलेशन है क्या? क्या ये एनटीए पहले से ही ये पेरेंट्स को बता दिया था कि भाई देखो आप इस टाइप का लॉस ऑफ टाइम के लिए केस फाइल करो और हम आपको ग्रेस मार्क्स दे के करवा देंगे, या ऐसे कुछ हुआ है क्या? बहुत सारा सवाल है जो कि क्लैरिफिकेशन होना ज़रूरी है। बच्चों का मन में क्वेश्चन है, बच्चे दो साल, तीन साल, चार साल ड्रॉप लेके मेहनत करके ये रैंक 650, 660 रख, नंबर रखें और उन लोगों के लिए जस्टिस तो होना चाहिए। अच्छे कॉलेज का एडमिशन के लिए वो लोग ऑनेस्टली एग्जाम दिए, बाकी बच्चे इस टाइप का सेकंड जो मेथड है, पीछे वाले दर, दरवाज़ा वाले मेथड, इस पर ना उनको ये होना नहीं चाहिए, ये अलाउ नहीं होना चाहिए। तो we hope कि justice will be done for the students, जो स्टूडेंट्स ऑनेस्टली एग्ज़ाम दिए हैं, और एनटीए को फर्दर इस टाइप का इशूज़ के लिए कम्प्लीटली एक ऑडिट जो कि एक इंडिपेंडेंट बॉडी रहना चाहिए, जो कि हर एग्ज़ाम का, हर रिजल्ट्स का एनटीए का ऑडिट होना चाहिए कि ये कौन से तरीके से रिजल्ट्स हुआ, कोई लिंक या कोई पेपर लीक का डाउटफुल केस आ रहा है क्या, एक ही सेंटर का सारे बच्चों का रिजल्ट्स इतना हाई हो जा रहा है क्या। तो ये सारे पोस्ट एग्ज़ाम स्टडी जो होना चाहिए वो स्टडी परफेक्टली होना चाहिए। तो और भी कोई अपडेट आता है इस मैटर में नीट को लेके तो ज़रूर हम आपसे शेयर करेंगे। आपका क्या विचार है, what you think about this NEET examination, it should be done full for the whole students, whole number of students, सारे बच्चों के लिए होना चाहिए, या जो 1500 बच्चों के लिए नीट जैसे ही सुप्रीम कोर्ट बोला है उतना ही बच्चों का करवाए के रिजल्ट दे दिया जाएगा। तो 23 जून को होगा, 30 तक रिजल्ट आ जाएगा, 6 को काउंसलिंग है। तो ये सारे चीज़ डेट्स जो बन के आ रहा है। तो see you in the next video, bye bye.